Hello students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में गुप्तकालीन चित्रकला का इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, गुप्तकालीन कला, स्थापत्य कला और गुप्तकालीन मंदिरों की विशेषताएं, प्रसिद्ध गुप्तकालीन मंदिर, इन सब बातों के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। तो आप प्ले लिस्ट में गुप्तकाल में जाके इन सब चीज़ों के बारे में वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं गुप्तकालीन चित्रकला का इतिहास। वासुदेवशरण अग्रवाल के शब्दों में गुप्त युग में चित्रकला अपनी पूर्णता को प्राप्त हो चुकी थी। गुप्तकाल के पूर्व चित्रकला के उदाहरण बहुत कम मिलते हैं। प्रारंभिक चित्र प्रागैतिहासिक युग की पर्वत गुफाओं की दीवारों पर प्राप्त होते हैं। कुछ कुछ गुहा मंदिरों की दीवारों पर भी चित्रकारियाँ मिलती हैं। गुप्तकाल तक आते आते चित्रकारों ने अपनी कला को पर्याप्त रूप से विकसित कर लिया। इस युग की चित्रकला के इतिहास प्रसिद्ध उदाहरण आधुनिक महाराष्ट्र प्रांत के औरंगाबाद जिले में स्थित अजंता तथा मध्य प्रदेश के ग्वालियर के समीप स्थित बाघ नामक पर्वत गुफाओं से प्राप्त होते हैं। इनमें भी अजंता की गुफाओं के चित्र समस्त विश्व में प्रसिद्ध हैं। ठीक है, तो कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं औरंगाबाद कहाँ स्थित है और बाघ की जो गुफाएँ हैं वो कहाँ स्थित हैं या फिर अजंता कहाँ स्थित है। ठीक है, तो इन सब चीज़ों के बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले अपन पढ़ते हैं अजंता गुफा की चित्रकलाएं। ठीक है, औरंगाबाद जिले में जलगांव नामक रेलवे स्टेशन से 35 मील की दूरी पर फरदापुर नामक एक ग्राम है। यहीं से 4 मील दक्षिण पश्चिम दिशा में अजंता स्थित है। यहाँ चट्टान को काटकर 29 गुफाएं बनाई गई हैं। इनमें 4 चैत्यगृह तथा शेष विहार गुफाएं हैं। 1819 ईस्वी में मद्रास सेना के कुछ यूरोपीय सैनिकों ने इन गुफाओं की अचानक खोज की थी। 1824 ईस्वी में जनरल सर जेम्स अलेग्जेण्ड ने रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की पत्रिका में प्रथम बार इनका विवरण प्रकाशित कर संसार को अजंता के दुर्लभ चित्रों की जानकारी प्रदान की। अजंता में पहले 29 गुफाओं में चित्र बने थे, परंतु अब केवल 6 गुफाओं, वो कौन कौन सी, पहली पहली से लेके दूसरी और नौवीं और दसवीं, पहली दूसरी नौवीं और दसवीं और सोलह और सत्रह, पहली दूसरी नौवीं दसवीं सोलहवीं और सत्रहवीं के चित्र अवशिष्ट हैं। इनका समय अलग अलग है। नौवीं दसवीं गुफाओं के चित्र प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व के हैं। पहली दूसरी गुफाओं के चित्र सातवीं शताब्दी ईस्वी के हैं तथा दसवीं गुफा के स्तंभों पर अंकित चित्र एवं सोलहवीं सत्रहवीं गुफाओं के भित्ति चित्र गुप्तकालीन हैं। ठीक है, गुप्तकालीन चित्रकला यहाँ पर देखने को मिलती है। ठीक है, अजंता के चित्रों के तीन प्रमुख विषय कौन कौन से? अलंकरण, चित्रण और वर्णन। विविध फूल पत्तियों, वृक्षों तथा पशु पशु आकृतियों से अलंकरण का काम किया गया है। ये इतने अधिक हैं कि किसी भी एक की पुनरावृत्ति नहीं की गई है। किन्नर, नाग, गरुड़, यक्ष, गंधर्व, अप्सरा आदि अलौकिक एवं पौराणिक आकृतियों का उपयोग स्थान बढ़ने के लिए किया गया है। अनेक बुद्धों एवं बोधिसत्वों का चित्रण हुआ है। बुद्ध के भौतिक जीवन से संबंधित घटनाओं का सुंदर ढंग से चित्रण हुआ है। पहली गुफा में पद्मपाणि अवलोकितेश्वर का दृश्य चित्रण कला के चरमोत्कर्ष का सूचक है। कहीं कहीं लोकपालों एवं राजा रानियों का भी चित्रण मिलता है। जातक ग्रंथों से ली गई कथाएँ वर्णनात्मक दृश्यों के रूप में उत्कीर्ण हुई हैं। अजंता के चित्रों की विधियाँ देखिएगा, फ्रेस्को विधि और टेम्पेरा विधि। ये क्या क्या कैसे कैसे होती थी? फ्रेस्को विधि प्रथम में अर्थात फ्रेस्को में गीले प्लास्टर पर चित्र बनाए जाते थे तथा चित्रकारी विशुद्ध रंगों द्वारा ही की जाती थी। टेम्पेरा में ये एक जो गुप्तकालीन जो चित्रकारी है उसकी दूसरी विधि थी और इस द्वितीय विधि में सूखे प्लास्टर पर चित्र बनाए जाते थे तथा रंग के साथ अंडे की सफ़ेदी एवं सफ़ेदी तथा चूना मिलाया जाता था। संग चूर्णा, शिला चूर्णा, सीता मिश्री, गोबर, सफ़ेद मिट्टी, चोकर आदि को फेंटकर गाढ़ा लेप तैयार किया जाता था। अजंता में फ्रेस्को तथा टेम्पेरा दोनों ही विधियों से चित्र बनाए गए हैं। चित्र बनाने से पूर्व दीवार को साफ भली भांति रगड़कर साफ करते तथा फिर उसके ऊपर लेप चढ़ाया जाता था। चित्र का खाका बनाने के लिए लाल खड़िया का प्रयोग किया जाता था। रंगों में लाल, पीला, नीला, काला तथा सफ़ेद रंग प्रयोग में लाए जाते थे। अजंता से पूर्व कहीं भी चित्रण में नीले रंग का प्रयोग नहीं मिलता, अर्थात नीले रंग का प्रयोग चित्रों में अजंता से प्रारंभ होता है। लाल तथा पीले रंग का प्रयोग अधिक किया गया है। रंगों में अलौकिक चमक है जो अंधेरी रात में चाँद तारे की भांति, तारों की भांति चमकते हैं। ठीक है, ये तो थी आपके अजंता गुफा के चित्र, और पहले भी हमने इसके बारे में वीडियो बताया है, उसमें और भी अच्छे से समझाया गया है। ठीक है, अब देखिएगा बाघ गुफा की चित्रकला। मध्य प्रदेश के धार से 80 किलोमीटर तथा इंदौर से उत्तर पश्चिमी 144 किलोमीटर दूर नर्मदा की सहायक बाघिनी नदी के बाएँ तट पर बाघ की पहाड़ी स्थित है। अजंता के समान यहाँ भी बौद्ध विहार बनवाए गए हैं। स्मिथ का अनुमान है कि अजंता में गुफा गुहा निर्माण कार्य समाप्त होने के बाद बाघ में गुहाएँ उत्कीर्ण की गई। फर्ग्यूसन तथा बर्गेस जैसे कुछ ताम्रपत्रों पर ब्राह्मी लिपि में लेख अंकित हैं, जिनका समय चौथी पांचवी शताब्दी निर्धारित की गई है।
संभवतः इस क्षेत्र में शासन करने वाले गुप्तों के सामंतों द्वारा इन गुफाओं का निर्माण करवाया गया है। बाघ की गुफाएँ विंध्य पहाड़ियों को काटकर बनाई गई हैं। सर्वप्रथम अठारह सौ अठारह ईस्वी में इनका पता डेंजरफील्ड ने लगाया था। इन गुफाओं की संख्या नौ है। इनमें चौथी पांचवी गुफाओं के भित्ति चित्र सबसे अधिक सुरक्षित अवस्था में हैं। ठीक है, ये चित्र अजंता के चित्रों से इस अर्थ में भिन्न है कि इनका विषय धार्मिक न होकर लौकिक जीवन से संबंधित है। ठीक है, बाघ की चौथी पांचवी गुफाओं को संयुक्त रूप से रंग महल कहा जाता है। इनका बरामदा परस्पर मिला हुआ है। इनके बरामदे तथा भीतरी दीवारों पर सर्वाधिक चित्र बनाए गए हैं। छह दृश्य विशेष रूप से प्रसिद्ध हैं। पहले दृश्य राजभवन के एक खुले मंडप में बैठी हुई दो युवतियों का है, जिनमें एक राजकुमारी तथा दूसरी उसकी सेविका लगती है। राजकुमारी का शरीर आभूषणों से युक्त है। वह अपना हाथ सेविका के कंधों पर रखकर उसकी बातें ध्यान से सुन रही है तथा छत्र पर कबूतर के दो जोड़े चित्रित किए गए हैं। दूसरा दृश्य दो जोड़ों का है जो एक दूसरे के सम्मुख बैठकर शास्त्रार्थ में लीन होते हैं। बाईं ओर एक पुरुष स्त्री है जिनके सिर पर मुकुट होने से उनका राजा रानी होना सूचित होता है। दाईं ओर दूसरा जोड़ा सामान्य जन का है। पृष्ठ भाग पर वनस्पतियों का अंकन है। तीसरा एक संगीत का दृश्य है। इसमें पुरुषों तथा स्त्रियों के दो अलग अलग समूह हैं। छह पुरुषों का समूह है, स्त्रियों के संगीत का आनंद उठा रहा है। स्त्री समूह के मध्य एक स्त्री वीणा बजाते हुए चित्रित है। एक के सिर पर मुकुट है जिससे वह नायिका लगती है। सभी अलंकृत वस्त्र तथा आभूषण धारण किए हुए चित्रित हैं। ये सभी समूह में नृत्य करते हुए दर्शाए गए हैं। इनके हाथों में मृदंग, करताल, कांस्य ताल आदि वाद्य यंत्र हैं। बाईं ओर सात स्त्रियों के बीच विभिन्न वेशभूषा वाली नर्तकी है जो मोतियों की माला पहने हुए है। तीन स्त्रियाँ डंडे बजा रही हैं, एक मृदंग तथा तीन मजीरा बजाते हुए दिखाई गई हैं। दाएँ समूह में छह स्त्रियों के घेरे में भी एक नर्तक अथवा नर्तकी है। दोनों समूहों की स्त्रियों पुरुषों की वेशभूषा सुंदर है। स्त्रियों के केश विन्यास आकर्षक हैं। इस चक्राकार नृत्य को भारतीय परंपरा में हल्ली शक कहा गया है। इस हल्ली शक की उत्पत्ति भगवान कृष्ण की रासलीला से मानी जाती है। भारतीय संगीत का यह रूप गुप्तकाल के आमोदपूर्ण नगर जीवन के सर्वथा उपयुक्त था। पांचवें दृश्य में सामूहिक नृत्य को सम्राट तथा उसके घुड़सवार सैनिक देखते हुए प्रदर्शित किए गए हैं। इस चित्र में घोड़ों पर सवार सैनिक किसी शोभा यात्रा में जा रहे हैं। सभी स्त्री पुरुषों ने सुंदर आभूषण एवं कपड़े पहन रखे हैं। सम्राट राजसी वेशभूषा में है।
बाघ की गुफा की छत पर मनुष्य, पशु, पक्षी, पुष्प, लता, पत्र आदि का मनोहर चित्रण है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अजंता के ही समान बाघ की चित्रकला भी प्रशंसनीय है। जहाँ तक अजंता एवं बाघ के चित्रों में अंतर का प्रश्न है, वो यह है कि बाघ की गुफाओं के चित्रों पर लेप नहीं लगाया गया है। चिकनी दीवार पर चूने की सफेदी की जाती थी तथा उसके सूखने पर चित्र बनाए जाते थे। ठीक है, तो इस प्रकार से इस वीडियो में हमने अजंता गुफा के चित्रों और आपके बाघ गुफा के चित्रों के बारे में जानकारी प्राप्त की। इनमें से एक क्वेश्चन आपको पक्का पूछा जाएगा। ठीक है, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और कोई सुझाव हो आपके पास तो हमें आप कमेंट कर सकते हैं और बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।